पुद को इतना काबिल बना लो कि उसे एहसास नहीं पच्चतावा होना चाहिए नफरत नहीं है तुझसे लेकिन अब मुहब्बत भी नहीं है विज़रने का दुख तो बहुत है पर अब मिलने की चाहत नहीं है आते जरूर है अच्छे लोग जिन्दगी में पर वक्त पर नहीं आते रिष्टा उसी से रखो जो आपको खुसी से अहमियत दे किसी के पीछे पढ़कर खुद को बार बार जलील करवाना अच्छी बात नहीं अगर आपका जमीर और नियत साफ है तो इस बात से कोई फर्क नहीं परता कि कोई आपको अच्छा कहे या बुड़ा कितने भी दलदल हो जिन्दगी में अपना पैर जमाए ही रखना चाहे हाथ खारी हो जिन्दगी में पर हमेशा उसे उठाए ही रखना कौन कहता है छलनी में पानी रुक नहीं सकता अपना होसला बर्प जमने तक बनाए रखना कभी कभी वही इंसान आपको रुला कर रख देता है जिसकी खुशी के लिए आप कुछ भी कर सकते थे एक समय था जब मंत्र काम करते थे फिर एक समय आया जिसमें तंत्र काम करते थे फिर समय आया जिसमें यंत्र काम करते थे और आज के समय में कितने दुख की बात है सिर्फ सड्यंत्र काम करते हैं सराफत का जमाना नहीं रहा दोस्तो किसी को अगर ज्यादा इज्जत दो तो वो आपको बेवकूप समझ लेता है जिस तरह लोग मुर्दे को कंधा देना पुन्य का काम समझते हैं अगर उसी तरह जिन्दा लोगों को सहारा देने लगे तो जमाने से दुख यूही मिट पर खंड़ाने के बहाने ढूंडते हैं उन्हें रोको मत बलकि उन्हें दर्वाजे तक छोर आना चाहिए किसी घर में एक साथ रहना पडिवार नहीं कहलाता है बलकि एक साथ जीना एक दूसरे को समझना और एक दूसरे की परवाह करना पडिवार कहलाता है। दिल में जजबात और व्यवहार में इज्जत होनी चाहिए। सिर्फ महबत महबत चिलाने से महबत नहीं होती। सारी उम्र तो किसी ने जीने की वजह तक नहीं पूछी। लेकिन मौत वाले दिन सब ने पूछा की कैसे मड़ा। रिष्टो का गलत इस्तेमाल कभी मत करना। रिष्टे तो बहुत मिल जाएंगे पर अच्छे लोग कभी लोट कर नहीं आएंगे। घर तब तक नहीं तूटता जब तक फैसला बड़ों के हाथ में होता है। जब घर का हर कोई बड़ा बनने लगे तो फिर घर तूटने में देर नहीं लगती। बहुत दूर तक जाना परता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नजदिक कौन है। कई बार मन करता है हार मान लू लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत से लोगों को गलत साबित करना है। भाई भाई का रिष्टा भगवान ने विपत्ती बाटने के लिए बनाया था। लेकिन अपसोस आज ये सिर्फ संपत्ती बाटने तक सिमट कर रह गया। जीवन में इतना संघर्ष तो कर ही लेना चाहिए कि अपने बच्चों का आत्म विश्वास बढ़ाने के लिए दूसरों का उदाहरन नो देना पड़े। दूसरों के बुड़े वक्त पे हसने वालों वक्त जब भी सिकार करता है वो हर दिशा से वार करता है। उपर वाला मौज में आये तो सर्ताज बना देता है और जरासी नजर फेर ले तो मोहताज बना देता है। चर्चे हमेशा काम्याभी के हो चरूरी तो नहीं बरबादिया भी किसी सक्स को मसहूर कर दिया करती है। अमीर वो होता है जिसके पास सबसे ज्यादा वो चीजे होती हैं जो पैसों से नहीं खरी दी जा सकती। सारी चीजे किस्मत से नहीं मिलती है दोस्तों कुछ चीजों के लिए काबिल भी बनना पड़ता है। जो हमारे सबसे बड़े सुवचिन तक होने का दावा करते हैं अक्सर वही लोग हमारी खुशियों में आग लगाने का काम करते हैं। कदर करना सीख लो क्योंकि ना ही जिन्दगी वापस आती है और ना ही जिन्दगी से गय हुए लोग वापस आते हैं। सबसे ज्यादा गरीब तो वो है जनाब जिसकी खुशिया ही दूसरों की मर्जी पर निर्वर करती है। सराब पीकर सच बोलने वाले को दुनिया सराबी कहती है पर चरनामरित पीकर जूट बोलने वाले को दुनिया भक्त कहती है। जो अज्ञानी होता है उसे भी समझाया जा सकता है लेकिन जो अभिमानी होता है उसे कदापी समझाया नहीं जा सकता जिंदिगी में इतनी गलतियां ना करो कि पैंसिल से पहले रबर घिस जाए और रबर को इतना मत घिसो कि जिंदगी का पेज ही फट जाए